सामान्य हिंदी, सामान्य शब्द ज्ञान एवं व्याकरण। प्रश्न संख्या एक, इनमें से प्रथम का उपयुक्त विपरीतार्थक शब्द होगा। विकल्प ए, प्रधान, विकल्प बी, गौण, विकल्प सी, अंतिम, विकल्प डी, प्रत्यक्ष। सही उत्तर है विकल्प सी, अंतिम। प्रश्न संख्या दो, अनुरक्ति का विपरीतार्थक शब्द है। विकल्प ए, आसक्ति, विकल्प बी, प्रशस्ति, विकल्प सी, विरक्ति, विकल्प डी, प्रकृति। सही उत्तर है विकल्प सी, विरक्ति। प्रश्न संख्या तीन, आधुनिक का विलोम है। विकल्प ए, समीधीन, विकल्प बी, अर्वाचीन, विकल्प सी, प्राचीन, विकल्प डी, समसामयिक। सही उत्तर है विकल्प सी, प्राचीन। उत्तर की व्याख्या, आधुनिक का विलोम शब्द प्राचीन होगा, जबकि प्राचीन का विलोम अर्वाचीन होगा। प्रश्न संख्या चार, गौरव का विपरीतार्थक शब्द है। विकल्प ए, वैभव, विकल्प बी, लाघव, विकल्प सी, पराभव, विकल्प डी, निर्भीक। सही उत्तर है विकल्प बी, लाघव। उत्तर की व्याख्या, गौरव का विपरीतार्थक लाघव होगा, वैभव का विलोम दारिद्र्य है। प्रश्न संख्या पाँच, नैसर्गिक का विपरीतार्थक शब्द है। विकल्प ए, अनुर्वर, विकल्प बी, आविर्भाव, विकल्प सी, प्राकृत, विकल्प डी, कृत्रिम। सही उत्तर है विकल्प डी, कृत्रिम। प्रश्न संख्या छः, अनुग्रह का उपयुक्त विपरीतार्थक शब्द होगा। विकल्प ए, विग्रह, विकल्प बी, आग्रह, विकल्प सी, परिग्रह, विकल्प डी, संग्रह। सही उत्तर है विकल्प ए, विग्रह। प्रश्न संख्या सात, सदाचार का विलोम है। विकल्प ए, आचार, विकल्प बी, कदाचार, विकल्प सी, अपराध, विकल्प डी, अन्याय। सही उत्तर है विकल्प बी, कदाचार। प्रश्न संख्या आठ, इनमें से विलोम शब्दों का एक सही युग्म है। विकल्प ए, आपत्ति, विपत्ति, विकल्प बी, अवर्षण, अनावर्षण, विकल्प सी, गणतंत्र, जनतंत्र, विकल्प डी, आदृत, तिरस्कृत। सही उत्तर है विकल्प डी, आदृत, तिरस्कृत। प्रश्न संख्या नौ, आवर्तक का विपरीतार्थक शब्द है। विकल्प ए, प्रवर्तक, विकल्प बी, अनावर्तक, विकल्प सी, आवृत्त, विकल्प डी, प्रकर्षक। सही उत्तर है विकल्प बी, अनावर्तक। प्रश्न संख्या दस, अमृत का विलोम है। विकल्प ए, अर्क, विकल्प बी, पीयूष, विकल्प सी, मधुर, विकल्प डी, विष।
सही उत्तर है विकल्प डी, विष। उत्तर की व्याख्या, अमृत का विलोम विष है, मधुर का विलोम कटु होता है, पीयूष का विलोम भी विष होता है। प्रश्न संख्या ग्यारह, निम्नलिखित में एक वाक्य जो शुद्ध है वो है। विकल्प ए, उसने मुक्त कंठ से बड़ाई की। विकल्प बी, उसने मुक्त हस्त धन लुटाया। विकल्प सी, समस्त प्राणी मात्र का कल्याण करो। विकल्प डी, आपकी आयु चालीस वर्ष है। सही उत्तर है विकल्प बी, उसने मुक्त हस्त धन लुटाया। उत्तर की व्याख्या, शुद्ध वाक्य, उसने मुक्त कंठ बड़ाई की। समस्त प्राणियों का कल्याण करो, आपकी उम्र चालीस वर्ष है। प्रश्न संख्या बारह, निम्नलिखित में एक वाक्य जो शुद्ध है वो है। विकल्प ए, उस जंगल में प्रातःकाल का दृश्य बहुत ही सुहावना होता था। विकल्प बी, बाघ और बकरी एक घाट पर पानी पीती हैं। विकल्प सी, उन्होंने इस बात पर आपत्ति प्रकट की। विकल्प डी, तमाम देश भर में ये बात फैल गई। सही उत्तर है विकल्प ए, उस जंगल में प्रातःकाल का दृश्य बहुत ही सुहावना होता था। प्रश्न संख्या तेरह, वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द है। विकल्प ए, पूजनीय। विकल्प बी, तत्कालिक। विकल्प सी, प्रामाणिक। विकल्प डी, पैतृक। सही उत्तर है विकल्प सी, प्रामाणिक। उत्तर की व्याख्या, अशुद्ध पूजनीय, शुद्ध पूजनीय। अशुद्ध तत्कालिक, शुद्ध तात्कालिक। अशुद्ध पैतृक, शुद्ध पैतृक। प्रश्न संख्या चौदह, निम्नांकित में एक वाक्य जो शुद्ध है वो है। विकल्प ए, मैं अनेकों बार विदेश गया। विकल्प बी, इस हीरे का मूल्य नापा नहीं जा सकता। विकल्प सी, बिना टिकट यात्रा दंडनीय है। विकल्प डी, आप केवल इतना ही काम कर दीजिए। सही उत्तर है विकल्प सी, बिना टिकट यात्रा दंडनीय है। प्रश्न संख्या पंद्रह, निम्नलिखित में से किस शब्द की वर्तनी अशुद्ध है? विकल्प ए, याज्ञवल्क। विकल्प बी, सदृश। विकल्प सी, हस्तक्षेप। विकल्प डी, गृहिणी। सही उत्तर है विकल्प ए, याज्ञवल्क। उत्तर की व्याख्या, अशुद्ध याज्ञवल्क, शुद्ध याज्ञवल्क्य। प्रश्न संख्या सोलह, निम्नलिखित में से एक वर्तनी शुद्ध है। विकल्प ए, नुपुर। विकल्प बी, स्मरण। विकल्प सी, कवयित्री। विकल्प डी, परिस्थिति। सही उत्तर है विकल्प सी, कवयित्री।
उत्तर की व्याख्या, अशुद्ध नुपुर, शुद्ध नुपुर, अशुद्ध स्मरण, शुद्ध स्मरण, अशुद्ध परिस्थिति, शुद्ध परिस्थिति। प्रश्न संख्या सत्रह, इसमें से शुद्ध वर्तनी का शब्द है। विकल्प ए रचयिता, विकल्प बी अनाधिकार, विकल्प सी चिन्ह, विकल्प डी अनुकूल। सही उत्तर है विकल्प डी अनुकूल। उत्तर की व्याख्या, अशुद्ध रचयिता, शुद्ध रचयिता, अशुद्ध अनाधिकार, शुद्ध अनधिकार, अशुद्ध चिन्ह, शुद्ध चिन्ह। प्रश्न संख्या अठारह, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है। विकल्प ए अधीन, विकल्प बी अधीन, विकल्प सी आधीन, विकल्प डी आधीन। सही उत्तर है विकल्प बी अधीन। प्रश्न संख्या उन्नीस, एक की वर्तनी शुद्ध है। विकल्प ए आधिकारिक, विकल्प बी आधिकारिक, विकल्प सी अधिकारक, विकल्प डी आधिकारिक। सही उत्तर है विकल्प बी आधिकारिक। प्रश्न संख्या बीस, वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द है। विकल्प ए परीक्षा, विकल्प बी परीक्षा, विकल्प सी परीक्षा, विकल्प डी परीक्षा। सही उत्तर है विकल्प सी परीक्षा। प्रश्न संख्या इक्कीस, वो कवि जो तत्काल कविता करे के लिए एक शब्द है। विकल्प ए सुकवि, विकल्प बी रससिद्ध कवि, विकल्प सी महाकवि, विकल्प डी आशुकवि। सही उत्तर है विकल्प डी आशुकवि। प्रश्न संख्या बाईस, जिसकी आशा न की गई हो के लिए उपयुक्त एक शब्द है। विकल्प ए आशातीत, विकल्प बी अप्रत्याशित, विकल्प सी आशान्वित, विकल्प डी प्रत्याशा। सही उत्तर है विकल्प बी अप्रत्याशित। प्रश्न संख्या तेईस, बिना पलक झपकाए के लिए शब्द होगा। विकल्प ए चकित, विकल्प बी देखते रहना, विकल्प सी विपलक, विकल्प डी निनिर्मेष। सही उत्तर है विकल्प डी निनिर्मेष। प्रश्न संख्या चौबीस, उत्तराधिकार में प्राप्त संपत्ति इन अनेक शब्दों के लिए एक शब्द है। विकल्प ए धरोहर, विकल्प बी उत्तराधिकृत, विकल्प सी रिक्त, विकल्प डी परिसंपत्ति। सही उत्तर है विकल्प सी रिक्त। प्रश्न संख्या पच्चीस, जो युद्ध में स्थिर रहता है इन अनेक शब्दों के लिए एक शब्द है। विकल्प ए युद्ध स्थित, विकल्प बी युद्ध स्थिरी, विकल्प सी युधिष्ठिर, विकल्प डी युद्ध प्रेमी।
सही उत्तर है विकल्प सी, युधिष्ठिर। प्रश्न संख्या 26 कम बोलने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द है। विकल्प ए, मितभाषी। विकल्प बी, मृदुभाषी। विकल्प सी, बहुभाषी। विकल्प डी, अभाषी। सही उत्तर है विकल्प ए, मितभाषी। उत्तर की व्याख्या, कम बोलने वाला मितभाषी, मधुर बोलने वाला मृदुभाषी, बहुत सी भाषाओं को जानने वाला बहुभाषी। प्रश्न संख्या सत्ताईस, जो तोला जा सके के लिए एक शब्द होगा। विकल्प ए, अपरिमेय। विकल्प बी, अनुमेय। विकल्प सी, परिमेय। विकल्प डी, विनिमय। सही उत्तर है विकल्प सी, परिमेय। उत्तर की व्याख्या, जो तोला जा सके परिमेय, जो तोला न जा सके अपरिमेय। लेना और देना आदान प्रदान विनिमय। प्रश्न संख्या 28 जो ईश्वर में विश्वास रखता हो के लिए एक शब्द है। विकल्प ए, आस्थावान। विकल्प बी, आस्तिक। विकल्प सी, विश्वासी। विकल्प डी, आसुरी। सही उत्तर है विकल्प बी, आस्तिक। प्रश्न संख्या उनतीस, सब कुछ जानने वाले के लिए एक शब्द है। विकल्प ए, ज्ञानी। विकल्प बी, महाज्ञानी। विकल्प सी, सर्वज्ञ। विकल्प डी, जानकार। सही उत्तर है विकल्प सी, सर्वज्ञ। प्रश्न संख्या तीस, जो किसी विषय का ज्ञाता हो के लिए एक शब्द है। विकल्प ए, अभिज्ञ। विकल्प बी, चैतन्य। विकल्प सी, विशिष्ट। विकल्प डी, विशेषज्ञ। सही उत्तर है विकल्प डी, विशेषज्ञ। प्रश्न संख्या इकतीस, घोड़ा का उपयुक्त तत्सम शब्द है। विकल्प ए, अश्व। विकल्प बी, घोटक। विकल्प सी, तुरंग। विकल्प डी, बाजी। सही उत्तर है विकल्प बी, घोटक। प्रश्न संख्या बत्तीस, गोधूम का तद्भव शब्द है। विकल्प ए, गोत। विकल्प बी, गोद। विकल्प सी, गेहूँ। विकल्प डी, गोह। सही उत्तर है विकल्प सी, गेहूँ। प्रश्न संख्या तैतीस, निम्नलिखित में तत्सम शब्द है। विकल्प ए, पंक्ति। विकल्प बी, पंख। विकल्प सी, पंद्रह। विकल्प डी, पंगत। सही उत्तर है विकल्प ए, पंक्ति।
पृष्ठ संख्या 144। प्रश्न संख्या चौंतीस, कपट का तद्भव रूप है। विकल्प ए कपट, विकल्प बी कारपेट, विकल्प सी कपूर, विकल्प डी कपड़ा। सही उत्तर है विकल्प डी कपड़ा। प्रश्न संख्या पैंतीस, निम्नलिखित शब्दों में से तत्सम शब्द है। विकल्प ए जोगी, विकल्प बी जोवन, विकल्प सी जमाई, विकल्प डी यौवन। सही उत्तर है विकल्प डी यौवन। प्रश्न संख्या छत्तीस, निम्नांकित में से तद्भव शब्द चुनिए। विकल्प ए बलवान, विकल्प बी बांझ, विकल्प सी चमचा, विकल्प डी आसमान। सही उत्तर है विकल्प बी बांझ। प्रश्न संख्या सैंतीस, चौथा का तत्सम शब्द है। विकल्प ए चतुष्पद, विकल्प बी चतुष्क, विकल्प सी चतुष्काठ, विकल्प डी चतुर्थ। सही उत्तर है विकल्प डी चतुर्थ। प्रश्न संख्या अड़तीस, निम्नलिखित में से तद्भव शब्द है। विकल्प ए अंगना, विकल्प बी गयंद, विकल्प सी अंगी, विकल्प डी वानर। सही उत्तर है विकल्प बी गयंद। प्रश्न संख्या उनचालीस, निम्नलिखित में हस्ती किस शब्द का तत्सम रूप है? विकल्प ए हाथ, विकल्प बी हार, विकल्प सी हाथी, विकल्प डी हँसी। सही उत्तर है विकल्प सी हाथी। प्रश्न संख्या चालीस, निम्नलिखित में से तद्भव शब्द है। विकल्प ए नग्न, विकल्प बी दक्षिण, विकल्प सी द्राक्षा, विकल्प डी दाढ़ी। सही उत्तर है विकल्प डी दाढ़ी। प्रश्न संख्या इकतालीस, पांडु शब्द विशेषण की दृष्टि से है। विकल्प ए केवल विशेषण, विकल्प बी केवल विशेष्य, विकल्प सी विशेषण और विशेष्य दोनों, विकल्प डी उपर्युक्त में से एक भी नहीं। सही उत्तर है विकल्प सी विशेषण और विशेष्य दोनों। प्रश्न संख्या बयालीस, कोई आदमी आया है वाक्य में प्रयुक्त विशेषण है। विकल्प ए अनिश्चयवाचक, विकल्प बी निश्चयवाचक, विकल्प सी प्रश्नवाचक, विकल्प डी संबंधवाचक। सही उत्तर है विकल्प ए अनिश्चयवाचक। प्रश्न संख्या तैतालीस, सौ गुना लंबा में विशेषण का कौन सा भेद है? विकल्प ए गणनावाचक, विकल्प बी क्रमवाचक, विकल्प सी आवृत्तिवाचक, विकल्प डी संपूर्णतावाचक।
सही उत्तर है विकल्प सी, आवृत्ति वाचक। प्रश्न संख्या चवालीस, प्रयागराज में दसवां व्यक्ति कोरोना पीड़ित है, में दसवां शब्द है। विकल्प ए, गणनावाचक विशेषण। विकल्प बी, क्रमवाचक विशेषण। विकल्प सी, आवृत्तिवाचक विशेषण। विकल्प डी, समुदायवाचक विशेषण। सही उत्तर है विकल्प बी, क्रमवाचक विशेषण। प्रश्न संख्या पैंतालीस, इनमें से खेलना शब्द से बना विशेषण है। विकल्प ए, दयालु। विकल्प बी, कृपालु। विकल्प सी, खिलाड़ी। विकल्प डी, धार्मिक। सही उत्तर है विकल्प सी, खिलाड़ी। प्रश्न संख्या छियालीस, निम्नलिखित में से एक शब्द विशेषण नहीं है। विकल्प ए, अकूत। विकल्प बी, अचार। विकल्प सी, अकर्ण। विकल्प डी, अचंड। सही उत्तर है विकल्प बी, अचार। प्रश्न संख्या सैंतालीस, प्रताप सिंह का घोड़ा काला है, इनमें काला विशेषण की दृष्टि से है। विकल्प ए, सार्वनामिक। विकल्प बी, क्रमबोधक। विकल्प सी, विधेय विशेषण। विकल्प डी, विशेष्य विशेषण। सही उत्तर है विकल्प सी, विधेय विशेषण। प्रश्न संख्या अड़तालीस, एक वाक्य में विशेषण अशुद्ध है, वो है। विकल्प ए, सुंदरी लड़की। विकल्प बी, सुंदर लड़की। विकल्प सी, सुंदर लड़का। विकल्प डी, सुंदर लड़के। सही उत्तर है विकल्प ए, सुंदरी लड़की। प्रश्न संख्या उनचास, जिसकी विशेषता बताई जाए उसे कहते हैं। विकल्प ए, विशेषण। विकल्प बी, विशेष्य। विकल्प सी, सर्वनाम। विकल्प डी, विशेषक। सही उत्तर है विकल्प बी, विशेष्य। उत्तर की व्याख्या, जिसकी विशेषता बताई जाए विशेष्य, जो विशेषता बताता हो विशेषण कहलाता है तथा संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। प्रश्न संख्या पचास, निम्नलिखित में विशेष्य शब्द है। विकल्प ए, विपन्न। विकल्प बी, वादी। विकल्प सी, विशिष्ट। विकल्प डी, मानस। सही उत्तर है विकल्प डी, मानस। प्रश्न संख्या इक्यावन, चोर का पर्यायवाची शब्द है। विकल्प ए, खनक। विकल्प बी, उदक। विकल्प सी, धूसर। विकल्प डी, थलचर। सही उत्तर है विकल्प ए, खनक। उत्तर की व्याख्या, चोर के पर्यायवाची हैं खनक, दस्यु, रजनीचर, तस्कर। प्रश्न संख्या बावन, बिजली का पर्याय है। विकल्प ए, शर्वरी। विकल्प बी, तनया। विकल्प सी, रमणी। विकल्प डी, दामिनी।
सही उत्तर है विकल्प डी, दामिनी। उत्तर की व्याख्या, बिजली के पर्यायवाची हैं सौदामिनी, चंचला, दामिनी, तड़ित, चंपा, क्षणप्रभा, विद्युत। प्रश्न संख्या तिरपन, चंद्रहास का पर्यायवाची शब्द है। विकल्प ए तीर, विकल्प बी तलवार, विकल्प सी भाला, विकल्प डी धनुष बाण। सही उत्तर है विकल्प बी तलवार। प्रश्न संख्या चौवन, इनमें से वसुधा का पर्यायवाची शब्द है। विकल्प ए विपुला, विकल्प बी शर्वरी, विकल्प सी धेनुका, विकल्प डी पयस्विनी। सही उत्तर है विकल्प ए विपुला। प्रश्न संख्या पचपन, हुताशन का पर्यायवाची है। विकल्प ए निर्धन, विकल्प बी अग्नि, विकल्प सी अगणित, विकल्प डी अखंड। सही उत्तर है विकल्प बी अग्नि। उत्तर की व्याख्या, अग्नि के पर्यायवाची हैं आग, अनल, हुताशन, पावक, ज्वाला, वैश्वनावर, धूम्रकेतु, दवन, दहन, ज्वलन। प्रश्न संख्या छप्पन, निम्नलिखित विकल्पों में से चंचरीक शब्द का पर्यायवाची चुनिए। विकल्प ए हवा, विकल्प बी भ्रमर, विकल्प सी मित्र, विकल्प डी पुत्र। सही उत्तर है विकल्प बी भ्रमर। प्रश्न संख्या सत्तावन, तिमिर का पर्यायवाची है। विकल्प ए प्रकाश, विकल्प बी रात्रि, विकल्प सी सूर्य, विकल्प डी अंधकार। सही उत्तर है विकल्प डी अंधकार। प्रश्न संख्या अट्ठावन, जीव का पर्यायवाची है। विकल्प ए वचन, विकल्प बी रसना, विकल्प सी ध्वनि, विकल्प डी जीव। सही उत्तर है विकल्प बी रसना। उत्तर की व्याख्या, जीव के पर्यायवाची हैं चंचला, रसना, रसज्ञा। प्रश्न संख्या उनसठ, अपर्णा शब्द का पर्यायवाची है। विकल्प ए औरत, विकल्प बी देवांगना, विकल्प सी आराधना, विकल्प डी पार्वती। सही उत्तर है विकल्प डी पार्वती। प्रश्न संख्या साठ, निम्नलिखित में पृथ्वी का पर्यायवाची शब्द नहीं है। विकल्प ए इला, विकल्प बी अचला, विकल्प सी अचल, विकल्प डी अवनी। सही उत्तर है विकल्प सी अचल। उत्तर की व्याख्या, अचल पर्वत का पर्यायवाची है, न कि पृथ्वी का।